जिले में कानून व्यवस्था चरमराई। दिनेश लाल यादव निरहुआ के घर बाहर युवक को मारकर किया गंभीर रूप से अधमरा। ghazipur शादियाबाद डीएम एसपी के कड़े निर्देश के बावजूद भी जिले में कानून व्यवस्था चरमराई। डॉट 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 निरहुआ के घर के बाहर युवक को मारकर किया गंभीर रूप से अधमरा। ghazipur जिले में जगह जगह त्योहार को मद्देनजर रखते हुए शांति व्यवस्था कायम रखने के लिए जिले की प्रशासन ने लगातार लोगों से अपील किया कि कहीं भी किसी तरह की कोई अनहोनी ना हो, लेकिन जिले में एक ऐसी घटना हुई जिसे देखने के बाद प्रशासनिक व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त नजर आई। मिली जानकारी के अनुसार आपको बताते चलें कि गोलू पुत्र लालचंद राम ग्राम तड़वा टप्पा सौरी का रहने वाला है, जो बाजार जा रहा था, लेकिन जैसे ही उस पर गांव के दबंगों की निगाह पड़ी तो गाली गलौज करने लगे। वो विवाद से बचने के लिए घर पर भाग गया, लेकिन दबंग नहीं माने, घर से खींचकर जबरन गोलू को लाए और दिनेश लाल यादव निरहुआ के घर के सामने इतना मारा कि मार मार कर हाथ पांव तोड़कर अधमरा कर दिया। इसके संबंध में लड़के की माता के द्वारा शादियाबाद थाने में तहरीर दी गई है। इस घटना के संबंध में एसपी सिटी गोपीनाथ सोनी से बात की गई तो उन्होंने बताया कि यह दो पक्षों में बच्चों के आपसी विवाद का मामला है। इस घटना में संलिप्त सात के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। समाजवादी पार्टी के जिला अध्यक्ष रामधारी यादव, विधानसभा अध्यक्ष कमलेश यादव उर्फ भानु, रामाशीष यादव, जलालुद्दीन अंसारी, कन्हैयालाल विश्वकर्मा, कमरुद्दीन अंसारी, राम अवतार स्नेही, छविनाथ भास्कर, धर्मेंद्र कुमार, गुलाबचंद इत्यादि लोग मौजूद रहे।
आपका परिचय?
साथी, मैं रामधारी यादव, जिला अध्यक्ष समाजवादी पार्टी, जनपद ghazipur।
सादियाबाद अंतर्गत थाना थाना क्षेत्र अंतर्गत जो है कि टड़वा टप्पा सौरी आता है, उसमें कल दिनेश लाल यादव निरहुआ जो है उनके मैनेजर द्वारा कुछ दलित परिवार तो परिवारों को उत्पीड़न किया गया। क्या है पूरा मामला?
इसी की जानकारी होने पर तो मैं आज इस गांव आया हूं।
जी।
मैं इस समय इसी गांव में बैठा हूं और वहां बैठा हूं कि जो लड़का जो है इसका नाम है शशि शरण उर्फ गोलू, बीएचयू में भर्ती है।
जी।
निरहू के घर के सामने कल शाम को पता चला है और यहाँ जानकारी हासिल करने के बाद भी उसका सत्यापन हो गया है कि कल होली खेलने के बाद इस गांव के लड़के निकले मार्केट करने के लिए, बाजार जा रहे थे।
जी। जी।
निरहू का जो हमारे दिनेश लाल यादव सांसद जी हैं, उनके घर के सामने जब ये पहुँचे तो उनके घर पर कुछ लोग बैठे हुए थे और उसमें से इन लोगों ने इन लड़कों के साथ जाति संबोधन करते हुए चमार सियार अब चले हैं सब, तो इन सबों ने इसका विरोध किया और विरोध करने पर उन लोगों ने न आओ देखा न ताव देखा, इन बच्चों पर टूट पड़े और इतना मारे कि ये शशि शरण उर्फ गोलू जो है, जो बीएचयू भर्ती है, बेहोश हो गया।
जी। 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 जी।
बेहोशी हालत में वह बीएचयू गया। अब तो पता चला है आज कि कुछ होश में आया है। उसके साथ अरुण राम था, शिवम राम था, राजू नयन थे और दो महिलाएं बिमला देवी और आशा देवी, ये भी घायल हुई।
नहीं
जी।
जब मारपीट हुआ, शोर हुआ, तो गांव तो बगल का अगल बगल का गांव सटा रोड के इस पार उनका घर है, इस पार इनका बस्ती है।
जी।
जब गांव के लोग दौड़े दौड़े गए वहाँ तो कि बहुत लोग मार पीट रहे हैं, जा करके लोग समझाने बुझाने काम, रोकने काम किया, लेकिन इसके बाद भी लोगों ने मार पीट दिया। महिलाएं भी जो पहुंची, महिलाएं भी घायल हो गई हैं। और ये देखिए तमाशा कि वो सांसद हैं भाजपा के, बीजेपी की सरकार चल रही है, माने आदित्यनाथ योगी जी की सरकार चल रही है।
जी। योगी।
और इन 112 पर जब लोगों ने टेलीफोन किया, 112 आया भी, लेकिन कहीं कुछ किया नहीं।
जी।
112 का मतलब कुछ है ही नहीं। मौके पर आए तो कम से कम जो लोग उपद्रवी थे, जो उदंडता किए थे, दलित के बेटों को मारा पीटा था, अपशब्द भी कहा था, कम से कम उनको अरेस्ट कर लेते, उनको लेकर थाने पर बैठाते, इनको भी ले जाते, अपनी पूरा हाल चाल पूरी बात कर लेते, पूरी जानकारी करते, एफआईआर दर्ज करते। हमारे प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि महिलाओं की वजह से देश को बड़ी ताकत मिली है और ये महिलाएं पीटी जा रही हैं, महिलाएं बेआबरू हो रही हैं। यही तो हालात है। मैं आज इस गांव आया तो पूरा हाल चाल लिया हूँ और घटना की पूरी जानकारी हासिल किया हूँ। ये, यह घटना जो है बहुत ही दर्दनाक घटना है। इस तरह के व्यवहार समाज में नहीं होनी चाहिए और प्रशासन मूक दर्शक है। अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अभी मैं एसओ से बात करूंगा कि आपने एफआईआर क्यों नहीं नोट कर दिया।
जी।
पहले तो प्राथमिक आपने सूचना ले लेनी चाहिए और इसके बाद शांति व्यवस्था कायम करने के लिए गांव में आप आकर बैठ जाते। आप सांसद जी के घर पर बैठ करके अभी पिकनिक मना रहे हो, गांव में घूमने तक नहीं आए, गांव के लोगों से हालचाल पूछे भी नहीं कि शांति है कि नहीं शांति है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, आप लोग दहशत में हो।
जी।
इन, इनका भय तो खत्म कर। एक गांव के बस्ती के लड़के नौजवान सब दहशत में। अभी एक लड़की ने बयान दिया है, उसका क्या नाम था भाई? वो लड़की जो है बयान दिया है कि आ, शालिनी कुमारी ने कहा, वो, वो, इन, वो कक्षा ग्यारह की छात्रा है,
शालिनी कुमारी। सादियाबाद विद्यालय में पढ़ती थी।
जी।
वो सादियाबाद कुसुम विद्यालय की।
सादियाबाद पढ़ती
उसने कहा कि हमको हमको भी मारे लोग, हमारी माँ को भी मार दिए और धमकी भी दिए कि चलो पढ़, पढ़ने चलोगी ना तो तुमको बताया जाएगा।
धमकी।
और वो धमकी देने वाला धमकी देने वाला उनका नाम है अविनाश यादव।
जी।
अविनाश यादव ने धमकी दिया है। ये यशनाथ प्रधान के लड़के हैं, बेटे हैं, पूर्व प्रधान जी के। और इस घटना का, घटना में उपस्थित रहा हमारे सांसद जी का जो प्रतिनिधि है हरकेश यादव, वह मौके पर उपस्थित रहा। उसकी उपस्थिति में सारी घटनाएं घटी हैं। सांसद का प्रतिनिधि उपस्थित, इसका मतलब सांसद है।
जी।
इस घटना को उसको रोकना चाहिए था, न कि घटना को बढ़ाना चाहिए। ये तो सब समझिए कि उनके घर बैठ करके और सांसद का पूरा पावर लेकर बैठे हुए लोग कानून को।